Exercise three D के क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। क्वेश्चन क्या है, सो that, question क्या कह रहा है, so that each of the following system of equations has a unique solution. ठीक है, क्वेश्चन क्या कर रहा है, हम लोग को शो करना है, दिखाना है कि जो मेरे पास सिस्टम ऑफ इक्वेशन दिया गया है उसके यूनिक सॉल्यूशन होंगे। जब भी यूनिक बोल दे तो मैंने अभी कंडीशन आपको लिखाया है, यूनिक के लिए क्या कंडीशन था, तो आपको वो कंडीशन स्ट्राइक करना चाहिए दिमाग में। ठीक है, अगर वो दिमाग में स्ट्राइक कर गया तो आपका क्वेश्चन ऐसे ही सॉल्व हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद क्या कह रहा है, उसके बाद क्या कह रहा है, अगर यूनिक सॉल्यूशन है और तो उसको सॉल्व करने के लिए बोल रहा है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को सबसे पहले देख लेते हैं, मेरे पास क्या इक्वेशन दिया गया है। तो सबसे पहले मेरे पास जो इक्वेशन दिया गया है three x three x plus five y plus five y equal to क्या दिया गया है, ट्वेल्व दिया गया है। और इधर five x five x plus five x y equal to कितना दिया गया, फोर दिया गया है। ठीक है, दो इक्वेशन दिया गया है और इसको सबसे पहले शो करना है क्या कि इसके क्या होंगे, यूनिक सॉल्यूशन होंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला काम करते हैं क्या कि इसको पहले स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर लेंगे। ठीक है, स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज करेंगे तो ये इस टर्म को इधर ले आएंगे तो ये माइनस आ जाएगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा, और इस टर्म को इधर ले आएंगे तो माइनस हो जाएगा, इक्वल टू जीरो हो जाएगा। ठीक है, फर्स्ट वाले इक्वेशन को अगर हम लोग लिखना चाहें तो इसको हम लोग a one x plus b one y plus c one equal to zero लिख के फॉर्म में कर सकते हैं। और सेकेंड वाले को क्या कर सकते हैं, a two x plus b two y plus c two equal to zero कर सकते हैं। ठीक है, इस केस में क्या होगा कि अब यहाँ से a b a one b one और सी वन का वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। तो यहाँ देखिए ए वन का जो वैल्यू आ रहा है कितना आ रहा है, थ्री आ रहा है, तो बस कुछ नहीं लिखिए, a one equal to three लिख दीजिए। बी वन का जो वैल्यू आ रहा है कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है, तो बी वन का वैल्यू कितना लिख दीजिए, फाइव लिख दीजिए। और यहाँ से देखिए सी वन का वैल्यू कितना आ रहा है, सी वन का वैल्यू यहाँ पे माइनस ट्वेल्व आ रहा है, माइनस है तो माइनस ले लेंगे, तो सी वन इक्वल टू कितना है, माइनस ट्वेल्व है, तो बस माइनस ट्वेल्व लिख देंगे। अब यहाँ से ए टू का वैल्यू निकालना चाहें तो ए टू इक्वल टू कितना दिख रहा है आपको, फाइव दिख रहा है। यहाँ पे देखिए a two equal to five है और बी टू इक्वल टू कितना दिख रहा है आपको, b two equal to three दिख रहा है, तो बस थ्री लिख लीजिए। और c two equal to minus four है तो c two equal to minus four कर लीजिए। ठीक है, चलिए क्या क्वेश्चन था, यूनिक सॉल्यूशन। ठीक है, तो कंडीशन क्या था यूनिक सॉल्यूशन का, तो आपको याद होना चाहिए यूनिक सॉल्यूशन का कंडीशन क्या था, a one divided by a two not equal to b one divided by b two. ठीक है, ठीक है, चलिए तो ऐसा कर लेंगे तो अब क्या हम लोग लिख सकते हैं, चलिए देखिए पहले सबसे पहले रेशियो ले लेते हैं। तो A one divided by A two का रेशियो लेंगे, तो A one divided by A two का रेशियो लेंगे। ए वन कितना है, थ्री है, थ्री लिख लीजिए। ए टू कितना है, फाइव है, तो फाइव लिख लीजिए। और यहाँ पे B one divided by B two का रेशियो ले रहे हैं, तो B one divided by B two कर रहे हैं, तो यहाँ क्या आ जाएगा, फाइव बाई थ्री आ जा रहा है। यहाँ देखिए यहाँ देखिए दोनों इक्वल नहीं है, ठीक है। जब इक्वल नहीं है तो आपको क्या लिखना है, since since A one divided by A two not equal to B one divided by B two, hence hence system system of equation has have, ठीक है, हैव क्या, unique solution, unique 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 solution, ठीक है, यूनिक सॉल्यूशन हो गया, ये तो हम लोग शो कर दिए। अब क्या करना है, इसको मतलब इसके वैल्यूज को फाइंड करना है। तो मैंने अभी आपको लिखाया था x के लिए क्या था, x के लिए आपके पास था b one c two minus, अभी फॉर्मूला मैंने आपको लिखाया था उसी से, ठीक है, b two c one divided by क्या था, a one b two minus a two b one था, इस टाइप का था। तो यहाँ पे वैल्यूज को पुट कीजिए और x का वैल्यू निकाल लीजिए। बी वन कितना है, बी वन यहाँ से कितना है, फाइव है, तो फाइव लिख लीजिए। सी टू कितना है, सी टू माइनस फोर है, तो माइनस फोर कर लीजिए, ठीक है, माइनस का साइन है, माइनस दे दीजिए। बी टू बी टू कितना है, थ्री है, तो थ्री लिख लीजिए, ठीक है। सी वन सी वन कितना है, माइनस ट्वेल्व है, तो माइनस ट्वेल्व कर लीजिए, ठीक है, डिवाइडेड बाई ए वन कितना है, ए वन मेरे पास थ्री है, तो यहाँ पे थ्री लिख लेंगे, ठीक है। बी टू बी टू कितना है मेरे पास, थ्री है, तो यहाँ पे भी थ्री लिख लेंगे, माइनस का साइन देना है, माइनस दे दीजिए। ए टू कितना है मेरे पास, फाइव है, तो फाइव लिख लेंगे, ठीक है। और कितना बी वन बी वन कितना है मेरे पास, फाइव है, तो यहाँ पे भी हम लोग फाइव लिख लेंगे। अगर इसका वैल्यू निकालना चाहें तो सबसे पहले इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, कितना आ जाएगा, माइनस ट्वेंटी आ जाएगा, तो बस यहाँ पे माइनस ट्वेंटी लिख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे माइनस और ये माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, तो बस इसको प्लस कर लीजिए, ठीक है। ट्वेल्व थ्री जा कितना होता है, थर्टी सिक्स होता है, तो बस यहाँ पे थर्टी सिक्स आ गया, डिवाइडेड बाई यहाँ क्या है, थ्री थ्री जा नाइन, तो यहाँ पे नाइन लिख लीजिए, माइनस साइन तो माइनस कर लीजिए, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव आ जाएगा। अगर इसको सॉल्व करके लिखना चाहें तो थर्टी कितना ऊपर सॉल्व करेंगे तो सिक्सटीन आ जाएगा, और नीचे सॉल्व करेंगे तो ये भी सिक्सटीन आ जाएगा, बट माइनस में, तो नीचे जो माइनस आ रहा है उसको ऊपर कर दीजिए, ये कट करने के बाद माइनस वन आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो x equal to कितना आ गया, माइनस वन आ गया, ठीक है। अब हम लोग y का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। इसी टाइप से हम लोग y का वैल्यू निकाल लेंगे। तो y के लिए क्या करेंगे, y लिख देंगे, और इसका फॉर्मूला आप लोग को पता होगा, क्या मैंने अभी लिखा था, c one a two minus c two a one मैंने अभी लिखा था, ठीक है। उसके बाद नीचे क्या वही चीज जो ऊपर था, ऐसा ऐसा ऐसा, ठीक है, ऐसा चलिए अब क्या करेंगे, C one C one C one कितना है माइनस ट्वेल्व है, तो माइनस जब भी आए तो ब्रैकेट का जरूर ख्याल रखिएगा। ए टू कितना है फाइव है, तो यहाँ पे फाइव लिख दीजिए, माइनस साइन है माइनस दे दीजिए। C two C two C two कितना है माइनस फोर है, तो बस माइनस फोर कर लीजिए। ए वन ए वन कितना है थ्री है, तो बस इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए। ठीक है, नीचे क्या है, नीचे मेरा जो भी वैल्यू पुट कीजिएगा कितना आने वाला है नाइन माइनस ट्वेंटी फाइव कितना होता है माइनस सिक्सटीन, तो बस माइनस सिक्सटीन जो ऊपर था वही नीचे भी आने वाला, माइनस सिक्सटीन आया था, माइनस सिक्सटीन वो माइनस हम लोग ऊपर कर दिए, तो यहाँ पे माइनस सिक्सटीन आया तो यहाँ पे भी माइनस सिक्सटीन आना चाहिए, तो आ गया, बस काम खत्म। अब ऊपर क्या कीजिए, इसको सॉल्व कीजिए, twelve minus twelve into five कितना हो जाएगा माइनस सिक्सटी हो जाएगा, तो माइनस सिक्सटी लिख दीजिए, और ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो प्लस कर दीजिए। फोर थ्री से कितना होता है ट्वेल्व होता है, और नीचे कितना माइनस सिक्सटीन। ठीक है, इसको सॉल्व कीजिएगा तो माइनस फोर्टी एट और नीचे माइनस सिक्सटीन, माइनस माइनस cut गया, और ये मेरा कितने थ्री टाइम्स में कट जाएगा, मतलब y equal to कितना आ गया x equal to minus one आ गया, और y equal to कितना आ जाएगा y equal to three आ जाएगा। ठीक है, तो हम लोग question number second की ओर।
question number second को देख रहे हैं। फर्स्ट जैसा इसमें भी क्या शो करना है कि इसके यूनिक सॉल्यूशंस होंगे और क्या उसके बाद उसको सॉल्व करना है। तो सबसे पहला काम क्या करना है, इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में चेंज कर लीजिए। इस टर्म को इधर लाएंगे तो माइनस में हो जाएगा और जीरो के इक्वल हो जाएगा। इस टर्म को इधर लाएंगे तो ये भी माइनस हो जाएगा और जीरो के इक्वल आ जाएगा। ठीक है, तो आपको लिखना है the given system of equations are, first में इसको लिख दीजिएगा, सेकंड में इसको लिख दीजिएगा। ठीक है, तो एक बार हम लोग लिख देते हैं the the given given system of equations are, क्या है मेरे पास two x minus three y minus seventeen equal to zero, उसके बाद क्या है फोर एक्स प्लस ऐसा ऐसा ऐसा। ठीक है, वेयर वेयर उसके बाद क्या लिखना है where a one a one कितना दिख रहा है आपको टू दिख रहा है, तो बस यहाँ पे टू दिख, लिख दीजिए। बी वन बी वन कितना दिख रहा है यहाँ पे माइनस थ्री दिख रहा है, तो बस माइनस थ्री लिख दीजिए। और सी वन कितना दिख रहा है माइनस सेवनटीन दिख रहा है, तो बस यहाँ पे माइनस सेवनटीन लिख दीजिए। क्लियर। चलिए अब ए टू के लिए देखते हैं, तो a two equal to a two कितना दिख रहा है आपको फोर दिख रहा है, तो यहाँ पे फोर पुट कर दीजिए। और यहाँ पे v two v two v two कितना आ जाएगा we to one आ जाएगा, और सी टू कितना हो जाएगा सी टू मेरे पास माइनस थर्टीन हो जाएगा। अब चेक करना है कि इसके यूनिक सॉल्यूशन होंगे कि नहीं होंगे, तो यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, बस यहाँ पे a one divided by a two करेंगे, यहाँ पे कितना टू बाई फोर कर लेंगे, तो इसको कट करेंगे तो वन बाई टू आ जाएगा। ठीक है, इसको ऐसा निकाल लिए और उसके बाद b one by b two कर लेंगे, तो b one by b two करेंगे तो कितना माइनस थ्री बाई वन आएगा, तो ये माइनस थ्री आ जाएगा। ठीक है, यहाँ पे वन बाई टू आ रहा है और यहाँ पे माइनस थ्री आ रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे लिखेंगे since a one by a two not equal to not equal to b one by b two, hence Hence system of system of equations has no sorry unique solution, ठीक है, यूनिक सॉल्यूशन लिख दीजिएगा, hence unique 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 solution, ठीक है। उसके बाद क्या करना है, उसके बाद क्या करना है, उसके बाद आपको क्या करना है, x और y की वैल्यू को फाइंड कर देना है। तो उसके बाद लिखिएगा x equal to, मेरे पास फॉर्मूला क्या था, x equal to b one c two minus b two c one divided by a one b two minus a two b one, ऐसा था। अब वैल्यूज को पुट कीजिए तो बी वन कितना है, बी वन मेरे पास है, बी वन है माइनस थ्री, तो यहाँ पे माइनस थ्री पुट कर दीजिए। सी टू सी टू कितना है, माइनस थर्टीन है, तो इसको माइनस थर्टीन पुट कर दीजिए, ठीक है, माइनस साइन है तो माइनस दे दीजिए। बी टू बी टू कितना है, वन है तो वन पुट कर दीजिए। सी वन कितना है, माइनस सेवनटीन है तो माइनस सेवनटीन पुट कर दीजिए, डिवाइडेड बाई ए वन कितना है, ए वन मेरे पास टू है तो टू पुट कर दीजिए। B one B sorry B two कितना है, वन है, माइनस कर दीजिए। ए टू कितना है, a two a two a two four है तो फोर कीजिए। और b one b one b one कितना है, माइनस थ्री है तो इसको माइनस थ्री कर लीजिए, ठीक है। अब कुछ नहीं करेंगे, सॉल्व कर देंगे, ठीक है। तो सॉल्व कीजिए तो यहाँ पे मेरे पास कितना आ जाएगा, प्लस थर्टी नाइन आ जाएगा, ठीक है। Minus minus plus thirteen three जा थर्टी नाइन माइनस, और ये माइनस कितना आ जाएगा, प्लस हो जाएगा, सेवनटीन ऐड कर दीजिए, ठीक है। नीचे कितना है, टू है तो टू लिख दीजिए। ये माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा और यहाँ पे ट्वेल्व आ जाएगा। इसको ऐड करना चाहे तो कितना आ जाएगा, ये सिक्स आ जाएगा मेरे पास, और इधर आएगा तो कितना आ जाएगा, फाइव आ जाएगा, और यहाँ पे फोर्टीन आ जाएगा, ठीक है। तो इसको कट करना चाहे तो फोर टाइम्स में इजीली कट जाएगा। तो x equal to कितना आ गया, x equal to four आ गया। उसके बाद अब हम लोग y का वैल्यू निकाल लेते हैं। तो y equal to क्या कर लेंगे, y का जो फॉर्मूला होता है c one c one a two minus क्या होता है c two a one divided by a one b two minus a two b one, ठीक है। ऊपर का बस याद रखना है, नीचे का तो दोनों में सेम है, तो कुछ नहीं करना है, कुछ मत कुछ मतलब अब वैल्यूज को पुट कर दीजिए। सी वन कितना है मेरे पास, सी वन है सेवनटीन है माइनस में, तो माइनस सेवनटीन कर लीजिए। A two a two a two a two कितना है, फोर है, तो इसको फोर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, माइनस है तो माइनस दे दीजिए। सी टू सी टू कितना है, माइनस थर्टीन है तो माइनस थर्टीन कर लीजिए, ठीक है। उसके बाद ए वन ए वन कितना है मेरे पास, ए वन है टू, तो यहाँ पे टू पुट कर लीजिए, ठीक है। नीचे के लिए क्या कीजिएगा, नीचे के लिए आपको यहाँ से वैल्यू लिख लीजिए, twelve plus two two plus twelve कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा। तो बस फोर्टीन मतलब वैल्यूज को पुट कीजिए, आपको पता है कैलकुलेट नहीं करना है, बस फोर्टीन लिख दीजिएगा। उसके बाद उसके बाद यहाँ सेवनटीन फोर जाए कितना हो जाएगा, यहाँ पे कितना हो जाएगा, एट और two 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 six sixty eight आ जाएगा, वो भी माइनस में, ठीक है। माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, और यहाँ पे ट्वेंटी सिक्स आ जाएगा डिवाइडेड बाई फोर्टीन। अगर इसको सब्ट्रैक्ट करना चाहें तो कितना आ जाएगा मेरे पास, सबसे पहले टू आ गया और उसके बाद उसके बाद उसके बाद फोर आ जाएगा, वो भी माइनस में, ऐसा और ऐसा इसे कट कीजिएगा तो माइनस थ्री टाइम्स में ये कट जाएगा, मतलब ठीक है। कितना आ गया, x equal to x equal to कितना आया, फोर आ गया, और y equal to कितना आ गया, माइनस थ्री आ गया, ठीक है। अब हम लोग क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर मूव कर रहे हैं।